हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the value knowledge पे, जहां पे हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम और इंटरव्यूज में पूछे गए हैं और इनके आंसर शायद ही आपको पता होंगे। तो चलो फिर दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था, वो कौन सा फल है जिसका बीज उसके बाहर होता है? तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाने वाला ये सवाल है और इसका सही आंसर है स्ट्रॉबेरी, और बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर सही दिया। मनुष्य के बाद सबसे समझदार जीव किसे कहा जाता है? तो generalknowledge से रिलेटेड ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपीएससी, आईएएस जैसे एग्जाम्स और इंटरव्यूज में क्वेश्चन पूछा गया है और इसका सही आंसर है डॉल्फिन, जिसका दिमाग मनुष्य के बराबर ही होता है। विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो gk से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन बनेगा करोड़पति में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है 1,60,000 की अमाउंट के लिए, और इसका सही आंसर है टोक्यो, जो कि जापान की कैपिटल है। और ये जो फर्स्ट सिटी के बाद नंबर आता है दोस्तों दिल्ली का, जो कि दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री है। मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा होता है? तो gk से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम और इंटरव्यूज में पूछे जाने वाला ये सवाल है और इसका सही आंसर है कोलेजन, जो कि मनुष्य के शरीर में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला प्रोटीन है। रात के आकाश का सबसे चमकने वाला तारा कौन सा है? तो generalknowledge से रिलेटेड ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है सीरियस स्टार। एक पाउंड यानी कितने रुपीस होते हैं? तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आपको कोई भी फॉरेन करेंसी को इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करने को पूछते हैं, और पाउंड जो कि यूके की करेंसी है उसकी आज की वैल्यू है 95 रुपीस। और दोस्तों ये सारे करेंसीज के रेट जो है वो हर दिन हर मोमेंट चेंज होते रहते हैं, तो कोई भी एग्जाम या इंटरव्यू के लिए जाने से पहले ये सारे रेट ज़रूर चेक कर लो। किसके दिमाग को अभी तक संभाल के रखा गया है? तो generalknowledge से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपीएससी, आईएएस जैसे एग्जाम्स के करंट अफेयर्स की कैटेगरी में एक क्वेश्चन पूछा गया है और इसका सही आंसर है अल्बर्ट आइंस्टाइन। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन जो है उनका दिमाग जो है अभी तक प्रिजर्व करके रखा गया है। उनके दिमाग के कुछ पार्ट्स जो है वो अभी तक म्यूजियम में रखे गए हैं और उस पर रिसर्च भी चालू है। WWE का फुल फॉर्म क्या है? तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आपको कोई भी इंग्लिश वर्ड का फुल फॉर्म पूछते हैं, और WWE का फुल फॉर्म है वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट। इसका पहले नाम WWF था जो कि चेंज होके WWE हो गया।
काला गुलाब यानी ब्लैक रोज कहाँ पाया जाता है? तो generalknowledge से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन बनेगा करोड़पति में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था 80,000 अमाउंट के लिए और इसका सही आंसर है टर्की। तो काला गुलाब यानी ब्लैक रोज जो है वो टर्की में पाया जाता है। और दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद जी का असली नाम क्या था? तो gk से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के भेजो, अगले वीडियो में हम इसका आंसर देंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि किसने किसने इसका आंसर सही दिया। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे 10 gk के क्वेश्चन जो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इंटरव्यूज और कौन बनेगा करोड़पति में भी पूछे गए हैं। इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारे ऐसे कॉमन सेंस के क्वेश्चंस, IQ के क्वेश्चंस, gk के क्वेश्चंस और कौन बनेगा करोड़पति के भी क्वेश्चन शेयर किए हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। और दोस्तों हमारा प्लेलिस्ट एक पूरा ज्ञान का भंडार है, आप ये एक बार ज़रूर चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारी यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते रहो, हमारी वीडियोस को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो ये वीडियो में बस इतना ही था, जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you very much.